दोस्तों बिहार बीटी एससी जेई की वेकेंसी आए भी थी ठीक ना और सिविल इंजीनियर जो डिप्लोमा किये हैं वो लोग भर सकते थे एक्सप्रियेंस वाले भी और फ्रेसर वाले भी ठीक ना और इसमें वेकेंसी आपको 6379 टोटल था और इसका मतलब ओन लेंगा प्राइवेट कोलेज के लिए नहीं है यह रिजब को टा ठीक ना प्राइवेज के लिए नहीं रहेगा अधर इस्टेट का बताएंगे ठीक ना एक्सप्रियांस होल्डर के लिए अलग से कट अब बना है उसका अलग से नमर भी जोड़े हैं ठीक ना माले जिए 88 माले इस नमर जोड़ेगा पांस साल का एक्सप्रियांस तो आपका उस बहुत ज्यादा बेसी हो जाएगा तो इस लिए हम एक्सप्रियेंस वाला के लिए अलग बना है और अधर इस्टेट के लिए भी अलग से बना है तो यह पूरा आप वीडियो को पूरा देखिएगा इसकी में भी हम जतना अमीन काया था सीविल इंजिनियर में भी अमीन का था आई टी पर था गिरजिवेशन पर था सबका बना चुके हैं सबका डिस्क्रिप्शन में लिंक देदेंगे वहां से आप लोग जो लोग नहीं देखें वो लोग देख लिजेगा चलिए ता हम लोग पी टी एसी जूनियर इंजिनर एक्सपेकट्टेट कट आफ के बारे में हम लोग समझ लेते हैं यह इसमें एक्सप्रियंस नहीं जोड़ाए गया है सिंपन ले ठीकना और इसमें गवर्मंट प्लेगनीक प्रावेट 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 प्लेगनिक साथ में हम बना है इसका ठीटना तो इसमें आपको हाइस थोड़ा बना है उसमें आपका सेलेक्शन अराम से हो जाएगा नीचे वाले जोगे गवर्मिन पॉल्टेक्निक उसका 40% है यह किलियर आप लोग रखिएगा 40% हम कॉल कर गे भी पूचेते हैं बीटी एसी हेलफ लाइन नमर पे इस मिल तक एसी में 50-55 तक एस्टी में 47 लेकर बावन तक अब जुनियर इंजिनियर मेकनिकल के बात कर लिया जाए तो जन्रल में आपको 62-64 तक जा सकता ओबीसी प्लस एबीसी में आपको उनसर से लेकर पैसर तक एड़ाबल्यूस में 50-60 तक और एसी के बावन से 57 तक हैस्टी मे जुनियर इंजिनियर इनडिकल के बात कनिया जाए ज़िनयर इंजिनियर में आपको 62-61 तक जा सकता अबीसी प्लस एबीसी में 2100-64 तक तक ऑसी के बात कर लिया जा तो 45-50 तक पचास 55 आगे पीछ़े हो सकता है दोस्तों और इसमें आप से-लेक्शन अराम से हो जाएगा इसमें जिसका जिसका है ठिक ना और आगे हम बात करेंगे यह एक्सपरियेंस होलडर जो 50 पर 50 आगे एसा नहीं कि पाँच साल experience कर नहीं होगा बहुत से रहे स्टुटेंट ऐसे होंगा जो पांच साल experience holder हैं जो आभी कर रहे हैं या कर चुके हैं बिहार government से तो उनका अलग से हम cut up बना हैं तो वह भी आप लोग देख लिजिए हम प्रेंड बीटी एसी experience holder के लिए हम बोले थे experience holder के लिए अलग से cut up बना है जो माले जी आठासी परसेंट लिया एक्सपेक्टेट बतला अठासी बहुत कम ही काता है बाइचांस ठीक ना मतलब बहुत ही कम लड़का काता है तो नॉर्मली आपका पचासी एक असी तक आता है साब का तैसे हम अठासी तक लिए ह है तो उसका 75 परसेंट निका दिएगा तो आपका आजाएगा चौसाट लगभाग चौसाट परसेंट आएगा ठीक ना और चौसाट को आप पचीस पचीस साल experience माला पांच साल का experience अगर जोड़ते हैं पांच साल कही जोड़िए नीचे मत किजी या एक साल दो सल का अपना जोड़ लीजिएगा जितना आपका आएगा ठीक ना उसी के हिसाब से लेंगें कटन थोड़ा हाई कर दी हैं उससे नीचे ही आएगा तो चौसाट अपलस पचीस कीजिएगा तो आपका लगभाग 90 के आसपस आएगा तो इसी के हिसाब साम experience बना है ठीक ना और बाकी छू है चारिस परसेंट गवर्मेंट पूल टेकनिक वाला के लिए तो चुट मिलेगा ये किलिया रखिएगा ठीक ना तो देख लेते हैं हम लोग कैसे कैसे है तो जेके सिविल इंजिनियर जेनरल में अचाट पचासी से नपने तक जा सकता है ओबीसी इबीसी पलस असी से पच से मिंवें पराटासी तक जा सकता हैं दरलांतलं परण सकता है था ये चैन्वें लेकर Starting Committee करो दो तक जासकता है भंड जो देखेंगे कि लिए कितना और इस वीडियो में अगर कोई भी गलती हुआ है दोस्तों तो आप समझमा चाहते हैं और चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा बैल आइकन को टिप दिजेए कि आने वाला हमेज साब को बीडियो में